दोस्तों, वोट दे करके तो आप अपने panchayat के mukhiya ji को भी चुने थे, लेकिन दोस्तों वहां क्या Vikas karya हुआ उसका पता नहीं। लेकिन दोस्तों समस्तीपुर जिला के रोसड़ा प्रखंड के मोतीपुर में देखिए यहाँ पे एक अनोखा चीज बनाया गया। दोस्तों यहाँ पे बच्चों के जन्म से लेकर के चाहे आंगनबाड़ी केंद्र हो, स्कूल हो, सड़क हो, नाला हो, पार्क हो, बगीचा हो, और जितना भी Vikas karya है सारा जो है राष्ट्रीय स्तर का। लेकिन दोस्तों यहाँ के mukhiya ji अपने जनता को देखिए किस तरह से प्यार करते हैं कि जीते जी सारा सम्मान और विकास दे रहे हैं, मरने के बाद का भी व्यवस्था कर दिए। देखिए मुक्तिधाम बना रहे हैं यहाँ पे, यमराज का घर। जीते जी शायद ही कोई लोग आना चाहे, लेकिन दोस्तों मरने के बाद लोगों को लेकर के भटकना पड़ता था। mukhiya ji यमराज का घर बना दिए हैं, ये बनाने का आइडिया कहाँ से आया?
यह आइडिया था जो यहाँ पे नज़दीक हमारे panchayat में नज़दीक में कहीं लोगों का जो अंतिम संस्कार होता है वो करने का सुविधा नहीं था।
हाँ, हाँ, हाँ।
उसको चार किलोमीटर दूर बागमती नदी या सिमरिया घाट ले जाना पड़ता था, जिसे ले जाने में बहुत ही ज़्यादा बजट खर्चा और परेशानी होती थी।
बंद कीजिए, बंद कीजिए। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
तो हमने सोचा जो यह सुविधा क्यों नहीं अपने panchayat में ही बना दिया जाए, ताकि गरीब गुरबा का से लेके और सभी वर्गों का, सभी लोगों का अच्छा से संस्कार हो सके और नज़दीक में होने से अधिक से अधिक लोग उसके संस्कार में पहुँचे और सही तरीका से उनका जो है हाँ।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। सम्मान से सर स, हो सके। और दोस्तों जो लोग संपन्न होते हैं, आर्थिक रूप से पैसे वाले होते हैं, वो गाड़ी करके सिमरिया चले जाते हैं, गया चले जाते हैं। लेकिन दोस्तों ऐसे लोग जो आर्थिक रूप से कमजोर होते हैं, गरीब होते हैं, जिनको जलावन तक का व्यवस्था नहीं होता है, अपना जमीन नहीं होता है जलाने का, उसको नदी किनारे किसी गंदी जगह पर, ऐसी जगह पर जाना पड़ता था जहां उन लोगों को सम्मान नहीं मिल पाता था, जैसे तैसे जलाते थे। उसी दुख को देखते हुए, उसी समस्या को दूर करने के लिए mukhiya ji ने लोगों को वादा किया था। और देखिए गरीबों का वादा निभाने के लिए यहाँ पे मुक्तिधाम बना रहे हैं। अभी अंदर कंस्ट्रक्शन है, लेकिन 80% काम हो गया। चारों तरफ से बाउंड्री वाल पड़ा हुआ है, पेड़ लगा हुआ है। और देखिए यहाँ पे यमराज जी का फोटो बना हुआ है, यम है ये हम। वैसे तो इनसे सब डरता है, लेकिन एक समय सबका आता है जिसको यह सब, एक समय सबका आता है जब इस यम के घर में यहाँ पे शमशान घाट में सबको आना पड़ता है। और इधर देखिए शंकर भगवान का फोटो है। अब कहेंगे mukhiya ji को थोड़ा अंदर चलिए। और देखिए mukhiya ji कितना बढ़िया से इधर बाउंड्री वाल कर दिए हैं, इधर भी पेड़ लगा हुआ है, छायादार पेड़, लकड़ी वाला पेड़, उधर से भी घेरा हुआ है। और बीच में जो ये देख रहे हैं, ये सड़क देख रहे हैं, ये अभी इसको पीसीसी में कन्वर्ट किया जाएगा। और आगे चलते हैं, फिर mukhiya ji से पूछते हैं, आपको दिखाते हैं कि किस तरह से यहाँ पे लोगों को मुफ्ती दिया जाएगा, किस तरह से यहाँ पर प्रोजेक्ट है।
और कैसे ये अपने panchayat में इस चीज को बना ले रहे हैं और दूसरे panchayat में ये सारा चीज नहीं बन पा रहा है, और कैसे लकड़ी की व्यवस्था रहेगी, क्या इसके लिए लोगों को कोई चार्ज तो नहीं देना पड़ेगा, ये सारा चीज mukhiya ji से पूछेंगे। और दोस्तों अभी जो ये देख रहे हैं पक्का का, इधर आ जाइए mukhiya ji, ये पक्का का जो कंस्ट्रक्शन देख रहे हैं, शायद हमको लगता है कि यहीं पे लोगों को जलाया जाएगा। बताइए mukhiya ji.
जी जी, यहीं पे लोगों का अंतिम सम्मान संस्कार किया जाएगा।
हाँ हाँ।
ये बर्निंग सेट बन रहा है।
अच्छा अच्छा।
अभी तो तत्काली लकड़ी पे जलाने के लिए लोगों को जो है ना बर्निंग सेट बना रहे हैं।
हाँ हाँ। हाँ हाँ।
और हमारे यहाँ विद्युत थर्मल पावर का भी अनुशंसा हो गया है, ज़मीन का भी एनओसी मिल गया है और बिजली विभाग द्वारा बहुत ही जल्दी थर्मल पावर लगाया जाएगा हमारे panchayat इसी बगल में।
अच्छा अच्छा। आपके panchayat में?
तो जब थर्मल पावर बैठ जाता है तो यहाँ पे विद्युत शब्दागिरी भी बनाएंगे, जो इलेक्ट्रिक पे जो है लोगों का जो अंतिम संस्कार किया जाएगा उसका भी सुविधा रहेगा।
अच्छा अच्छा। हाँ हाँ। हाँ हाँ। हाँ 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 हाँ। अच्छा mukhiya ji, इसका जो क्षेत्रफल देख रहे हैं, देखिए दो पिलर के बीच में ये दस बाय दस का कम से कम दस बाय दस का तीन साइज है, तीस बाय तीस का लग रहा है ये। आए इसमें तो मान लीजिए एक साथ तीन तीन लाश जलाया जा सकता है।
हाँ तो ये हाँ ये तीन बर्निंग सेट का जो है यह सेट बनाया जा रहा है, जो एक साथ अगर तीन जो है लाश भी चलाए तो आसानी से इसको जो है अंतिम संस्कार किया जा सकता है।
हाँ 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 हाँ। अच्छा mukhiya ji, मान लीजिए आपके panchayat में कोई मर गया तो क्या प्रोसेस रहेगा यहाँ पे लाके जलाने का?
यहाँ पे ला के जलाने के लिए यहाँ पे जो मुक्ति धाम बनाया गया है, इसमें एक यूनिक बर्निंग शेड बनाया गया है।
हम्म।
इसके सुरक्षा के लिए चार दीवारी प्लांटेशन पौधा का निर्माण किया गया है, गेट बनाया, सौंदर्य गेट बनाया गया है।
गेट लगाया गया है। हाँ हाँ हाँ।
साथ ही साथ पेयजल, शौचालय एवं बैठने के लिए उत्तम व्यवस्था यात्री शेड जो है बनाया गया है।
हाँ हाँ। हाँ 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 हाँ। हाँ और जो हाँ और जो और जो mukhiya ji बता रहे हैं कि ये जो आप देख रहे हैं कंस्ट्रक्शन, ये मत समझिएगा कि इतने गो है, इसमें जलाने का है कि अंदर घुसिए जैसे शमशान में जलाते हैं। अच्छा mukhiya ji, कोई मर गया तो उसको क्या आपसे परमिशन लेना पड़ेगा panchayat से कि हम जलाने जाएं, क्या करना पड़ेगा?
नहीं नहीं, यहाँ एक जो है पावर टेकर रखा जाएगा, जिनका सारा जिम्मेदारी रहेगा, जो, जो कोई भी संस्कार के लिए आए उसको सम्मान पूर्वक यहाँ स्थान दे और साथ ही साथ जलावन का भी व्यवस्था panchayat द्वारा मुफ्त किया जाएगा।
अच्छा। हम्म। हम्म। हाँ। फ्री में फ्री में।
हाँ, फ्री में।
अच्छा।
वो यहाँ पे जलावन जो है हम अपने panchayat के लोगों से आग्रह करके डोनेट करके जलावन का जो है यहाँ पे स्टॉक करके रखेंगे और जो भी लोग आएगा उनको जो है अंतिम संस्कार करने के लिए जो उचित जलावन की आवश्यकता होती है उतना उसको मुफ्त में दिया जाएगा ताकि वह आसानी से अपने सबों का संस्कार करवा पाए।
हाँ। स्टॉक करवा दीजिएगा। अच्छा अच्छा। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म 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 निश्चित रूप से कह सकते हैं तो एक भी रुपया खर्च नहीं होगा लोगों को जलाने में।
नहीं नहीं, उसके लिए कोई खर्च नहीं होगा और यहाँ सुगमता पूर्वक सम्मान पूर्वक उसका अंतिम संस्कार किया जाए।
हाँ। हाँ। अच्छा mukhiya ji, अगल बगल में भी बहुत panchayat है, वो लोग भी आ गया जलाने तो अब
तो उनके लिए भी वेलकम है, उनके लिए भी स्वागत है।
अच्छा अच्छा। हाँ।
हमारा तो सौभाग्य है जो अगर अंतिम दर्शन है, अंतिम संस्कार में भी जो है अगर हमारा जो है कुछ योगदान लगता है तो इससे बड़ा सौभाग्य की बात क्या हो सकता है।
हाँ। संस्कार। हाँ। हाँ। और दोस्तों ये किस योजना से मुखिया जी बनाए हैं और आपके पंचायत के मुखिया जी ये चीज बनाए हैं कि नहीं बनाए हैं और किस योजना से बना है, कितना रुपया लगा है, आखिर इस पंचायत को कहाँ से ये चीज आ गया, ये सारा चीज पूछेंगे। लेकिन इससे पहले इस प्रोजेक्ट का एक महत्वपूर्ण अंग है वो आपको दिखाते हैं, क्योंकि उसको देखे बिना आप ये मत समझिएगा कि ये इतने गो है। एक स्पेशल चीज भी मुखिया जी बना रहे हैं और वो ये है कि जलाने के लिए मान लीजिए आते हैं, उसमें दर्जनों लोग रहते हैं जो सबको लेके आते हैं, उनके बैठने का, उनके शौच का, उनके पानी का, उनके लिए पंखा का, उनके लिए घर का, ताकि दो तीन चार घंटा आराम से वो रह सकें और क्रियाक्रम कर सके, उसके लिए भी मुखिया जी अलग से एक घर बनवा रहे हैं। अब मुखिया जी चलेंगे, मुखिया जी ही दिखाएंगे भाई क्या क्या है, कैसे कैसे है, और बहुत ही बढ़िया प्रोजेक्ट है। और सामने में जो देख रहे हैं अभी वो है आपको पोषण वाटिका। साठ साल से ऊपर के बुजुर्गों को फ्री में फल खाने के लिए मिले, इसके लिए वहाँ पे देखिए पोषण वाटिका बनाया गया। और देखिए ये जो सामने में घर है, अब मुखिया जी से पूछेंगे कि क्या है। और ये जो घर दोस्तों देख रहे हैं यही है शवदाहगृह का कह सकते हैं वेटिंग रूम, प्रतीक्षालय या विश्रामालय। क्या है मुखिया जी बताइए।
ये यात्री सेट बनाया जा रहा है ताकि सबको अंतिम संस्कार करने के लिए जो भी उनके परिजन या ग्रामीण आएंगे तो भारी संख्या में आते हैं, सौ पचास की संख्या में आते हैं, तो उनको बैठने के लिए, उनको धूप छांव से बचाने के लिए, वर्षा से बचाने के लिए यह एक बड़ा सा जो है चालीस बाई चालीस का यात्री सेट बनाया जा रहा है, ताकि यहाँ पे सुगमता पूर्वक जो है लोग बैठ सके, रह सके, आनंद ले सके।
अच्छा। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म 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 बैठ सक हाँ हाँ हाँ। क्या क्या व्यवस्था रहेगा अंदर में? पंखा उंखा भी रहेगा?
यहाँ बैठने के लिए जो है सो पूरा चेयर की व्यवस्था है, स्लेब डाला गया है।
हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ।
साथ ही साथ इसमें पंखा की व्यवस्था रहेगा और पेयजल की व्यवस्था, शौचालय की व्यवस्था, और यहाँ पे छाँव के लिए तो अनेकों सैकड़ों नहीं हजारों पौधा लगाया गया है।
अच्छा। पौधा लगा हुआ। अच्छा चलिए मुखिया जी, आप सबसे महत्वपूर्ण चीज पर आते हैं। लोगों के मन में ये सवाल उठ रहा होगा कि आखिर motipur panchayat में ही क्यों हर एक योजना, क्या आपको इसके लिए अलग से कोई फंड मिला है?
नहीं नहीं, जो भी कार्य हो रहा है, हम पहले भी बता दिए, जो सरकार के दिशा निर्देश में और गाइडलाइन में यह कार्य है और प्रशासनिक पदाधिकारी के देखरेख में उनके द्वारा ही कराया जा रहा है।
हम्म। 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 तो आपके पंचायत में मुक्ति धाम बन रहा है और किसी पंचायत में क्यों नहीं बना है?
यह सरकार की योजना है, सरकार की लेटर में, उनके नियमावली में, गाइडलाइन में स्पष्ट निर्देश दिया गया है जो हर पंचायत में मुक्ति धाम बनना चाहिए।
अच्छा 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 मुखिया जी, कितना इसका प्राकलित राशि, एस्टिमेट कितना रुपया का होगा इस योजना का, अप्रोक्स अगर बात करें तो?
देखिए, मुक्ति धाम का अप्रोक्स मॉडल एस्टीमेट ग्यारह लाख रुपया का है।
ठीक है।
उसके बाद यह यात्री सेट बना रहे हैं, इसका अलग से जो है एस्टीमेट साढ़े तीन लाख रुपया का है।
हाँ हाँ। अच्छा, मात्र साढ़े तीन लाख।
हाँ, साढ़े तीन लाख।
अच्छा, दोनों कौन किस किस योजना से हो रहा है पंचायती राज में?
यह Gram Panchayat की पंद्रहवीं वित्त योजना से हो रहा है।
मनरेगा भी नहीं है इसमें, पंद्रहवीं से हो रहा है, जो सब panchayat में जाता है, सब panchayat में जाता है।
नहीं नहीं पंद्रहवीं से हो रहा है। जो सब मत है।
और देखिए बहुत बढ़िया चीज है। और सोचिए कि कोई गरीब आदमी के घर में कोई मर जाता है तो कितना दिक्कत होता है। बारिश के समय में सोच लीजिए, पानी रहता है, कीचड़ रहता है, उसके लिए सोचिए एक पर एक कोई भी ऐसा चीज mukhiya ji नहीं छोड़ रहे हैं, कोई भी ऐसा चीज mukhiya ji नहीं छोड़ रहे हैं जो इनके panchayat में ना हो। बच्चा जन्म लेता है उसके पार्क से लेकर के, आंगनबाड़ी केंद्र से लेकर के, स्कूल से लेकर के और सड़क से लेकर के, शिक्षा से लेकर के इस panchayat में हर एक चीज मिल जाएगा। और एक समस्या होती थी यहाँ पे लोगों को अंतिम संस्कार की, उसका व्यवस्था भी mukhiya ji के द्वारा करवा दिया गया। अब आप कहिएगा कि इतना बड़ा भी कौन चीज बन गया है कि भाई इतना तारीफ कर रहा है। तारीफ इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि यहीं पे बना है, और जगह तो नहीं बना है ना मेरे panchayat में ना आपके panchayat में। तो तारीफ करेंगे तब ना आपके mukhiya ji भी सुनेंगे, तो ऐसा चीज बनाएंगे। तो हमको बहुत अच्छा लगा, काहे कि इसमें हम निश्चित रूप से समझते हैं कि panchayat के गरीबों के लिए ये एक वरदान है। जो mukhiya ji बनाए हैं, क्या कहिएगा इस पे?
बहुत अच्छा।
बहुत अच्छा।
हाँ।
हाँ, कभी सोचे थे कि जलाने का जगह भी कोई mukhiya ji बनाएंगे? नहीं सोचे थे।
नहीं नहीं।
कैसा लगा ये आपको?
बहुत बढ़िया लग रहा।
इससे पहले मान लिया आप जो लोग जलाने आएंगे सुविधा मिलेगा, पहले दिक्कत होता था।
बहुत सुविधा बहुत दिक्कत बहुत दिक्कत।
आए जलावनो और बोल रहे हैं mukhiya ji की जलावन
हाँ जलावन आर सब कटि के आत यहाँ।
सब रहेगा, सब रहे।
हाँ सब मोतीपुर।
कहाँ घर है आपका? मोतीपुर घर हुआ। mukhiya ji कैसा काम कर रहे हैं?
अच्छा करे।
अच्छा कर रहे हैं। ये तो और कोनो panchayat में चचा जी नहीं बना हुआ है, ये अंतिम संस्कार का व्यवस्था भी कर दिए हैं।
कहीं नहीं बना हुआ है जो पहला बार मैंने इसी panchayat में देखे motipur panchayat में।
आप नहीं, आप किस panchayat के हैं?
मैं इसी panchayat का हूँ लेकिन मैं गांव दूसरा हमारा पड़ता है फतेहपुर पड़ता है।
अच्छा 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 अच्छा, ये तो पूरे panchayat के लिए है।
हाँ।
कैसा लगा ये देख करके आपको?
बहुत खुशी बहुत आनंद आता है।
आए? अच्छा अच्छा,
हमारे mukhiya ji ऐसा है जो कि इस panchayat को दुल्हन की तरह सजा दिए हैं हर चीज से।
हाँ, हम्म
किसी जगह किसी को किसी प्रकार का कमी नहीं हो किसी को किसी चीज को देख करके जी।
हम्म। अच्छा, आपका फतेहपुर हुआ, हम आप पिट्ठा डोभी में घुसते हैं हम लोग panchayat में सोनूपुर के बाद, तो वहां पे दो तीन चीज मिलता है।
जी।
एक तो बड़ा सा पोखरी है, पूरा पोखरी के चारों तरफ सीढ़ी, फिर वहां पे आधुनिक हटिया है, फिर योगा पार्क है, फिर हाई स्कूल है, मिडिल स्कूल है।
हाँ।
वहां पे एक जगह पे तो पाँच गो छह गो स्कीम वहीं पे है।
हाँ।
फिर मिडिल स्कूल के कैंपस में आइए, फिर जितना पोखरी है आपके panchayat में सबको स्वर्ग के जैसा बना दिया गया है।
जी। एकदम स्वर्ग का जैसा।
जितना सड़क है आपके panchayat में टोटल ढाल दिया गया है, पीसीसी कर दिया गया है।
बहुत बढ़िया।
जितना आंगनबाड़ी केंद्र है सबको सजा दिया गया है।
जी।
इतना चीज है कि बता भी नहीं सकते एक वीडियो में कि क्या क्या है यहाँ पे।
जी जी।
क्या आपको क्या क्या अच्छा लगता है आपके panchayat का?
हमारे panchayat का हर चीज़ इतना बढ़िया लग रहा है जो और कहीं नहीं देखते हैं।
<laughs> सो तो नहीं है ये बात, इसीलिए तो हम लोग भी मोबाइल लेके आते हैं।
हमारे हमारे panchayat में दूर दूर से panchayat से आकर के लोग देखने को लिए आता है।
हाँ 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 हाँ
समझे? बहुत दूर दूर से अभी भी चालीस mukhiya आया था।
यहाँ पे तालाब भी बना है ऐसे।
हाँ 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 ठीक ठीक, हाँ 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 हाँ।
समझे?
आ आकर के वो लोग इतना आनंद लिया।
खुश है mukhiya ji से?
जी।
आए पूरा हंस रहे हैं तो खुश है। क्या कहिएगा ये मुक्ति धाम के बारे में? पहले सोचे थे कभी कि कोई Mukhiya बनेगा, ये जलने का भी व्यवस्था कर देगा, बताइए।
Mukhiya तऽ चारि गो हमरा आरके समयमे बनलै मगर कोइ Mukhiya एहन नहि बन रहै जे एहन बनेतै रहए। आ ई mukhiya ji एहन बनलै पूरा पंचायतके चमका देलकै।
हम्म हम्म हम्म। और आप ये जो कहेगा कि इन लोगों को बुला करके लाए थे mukhiya ji ने, ये लोग पहले से यहाँ पे बैठे थे, थे ना आप लोग, तो ऐसे नहीं है, क्योंकि आप लोग भी जानते हैं motipur panchayat को, और आइएगा यहाँ तो आपको तीन चार दिन लगेगा यहाँ का सारा चीज देखने के लिए। सारा चीज इनके दिमाग की उपज है, अधिकारी का सहयोग लेके करते हैं। और देखिए कैसे ये ये गड्ढा उड्ढा देखते हैं इनके दिमाग में क्या चलने लगता है। जैसे ही अपने panchayat में गड्ढा उड्ढा देखे नहीं कि इनके दिमाग में सौंदर्यीकरण का योजना चलने लगता है। देखिए सामने में एक पोखरी है, लगता है mukhiya ji खुनवाए हैं अपने क्या?
हाँ, ये पोखरी बनाया गया है ताकि इस, लोग अंतिम संस्कार के लिए यहाँ आएंगे तो वो स्नान कहाँ करेंगे।
हाँ। हाँ हाँ।
उस स्नान करने के लिए यहाँ नदी की सुविधा नहीं है, तो एक नया तालाब बगल में बना दिया गया है ताकि अंतिम संस्कार के बाद वहाँ जो है, हाँ, मुक्ति धाम का ही प्रोजेक्ट है जो यहाँ पे तालाब एक निर्माण कर दिया गया।
हाँ। अच्छा, ये आपका मुक्ति धाम का ही प्रोजेक्ट है। हाँ, आ रहे, आ रहे, आ रहे। और दोस्तों मुक्ति धाम में देखिए यहाँ पे जलाने की पूरा व्यवस्था है, समुचित व्यवस्था। यहाँ पे जितने लोग आएंगे सबके साथ उनके शौच की, बैठने की, सोने की, पंखा, लाइट, बिजली सारा व्यवस्था यहाँ पे कर दिया गया। उसके बाद मुक्ति धाम में यह भी है कि जलाने के बाद नहाया जाता है, उसके लिए mukhiya ji स्पेशल पोखरी खुनवा दिए है, पूरा तार उर से घेरवा के पौधा उधा लगवा दिए। ये चीज तो पहले बतेबे ना कि ये पोखरी वाला <laughs> इतना चीज है कि mukhiya ji भी नहीं बता पा रहे। आ देखिए यहाँ पे एक चीज आपको और यूनिक चीज दिखाते हैं। देखिए यहाँ पे रानू चिमनी का ईंटा है, और हमारे इलाके में सबसे फेमस ईंटा एक नंबर में यही रहता है, रानू चिमनी। तो ये देखिए एक सैंपल मिल गया यहाँ पर कि, कि mukhiya ji कैसा क्वालिटी का ईंटा उटा लगाते हैं, एकदम एक नंबर ईंटा है और एक नंबर काम भी करते हैं। इसीलिए तो बिहार सरकार यहाँ पे दूसरे panchayat के Mukhiya को भेजती है कि जाइए देखिए, और निश्चित रूप से दूसरे Mukhiya को भी प्रेरणा लेना चाहिए। आप अपने mukhiya ji को भी बोलिएगा कि भाई जिस तरह से motipur panchayat में ये शवदाह गृह बना है, शमशान घाट बना है, ऐसे ही हमारे panchayat में भी मुक्ति धाम बने और लोगों को जो जलने के लिए गंदगी में, कीचड़ में नदी किनारे जाना पड़ता है, उसको समुचित सम्मान के साथ जलाया जाना चाहिए।